हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी जर्नी को और Reasoning के कंसेप्ट को और आगे बिल्ड करते हैं नेक्स्ट लेवल पे। आप पढ़ रहे थे कौन सा चैप्टर? तो आप पढ़ रहे थे घन और घनाभ, क्यूब एंड Cuboid, जिसमें आप जानते हैं प्रीवियस ईयर क्लास में हमने आपको क्यूब का कंसेप्ट बिल्कुल हाँ हंड्रेड परसेंट क्लियर करा दिया था। और प्रीवियस ईयर क्लास में आपको दो स्पेशल क्वेश्चन कराए थे और वो क्वेश्चन आपके किस लेवल के थे? वो आपके कौन सा लेवल था? UPSC CSAT GS paper two में आते हैं। हाँ उसके आपको दो स्पेशल क्वेश्चन करवाए थे, जो कि आपका सबसे पहला वाला क्वेश्चन आपका, आप रिकॉर्ड देख लेना, 10 से 12 साल का सबसे टफेस्ट एग्जाम में पूछा गया और टफ क्वेश्चन था। हाँ वो क्वेश्चन बनाना अपने आप में नेक्स्ट लेवल की बात हो जाती है, है ना। तो चलिए बाकी इसी रफ्तार से अपनी जर्नी चलती रहेगी। क्यूब का कंसेप्ट हम बहुत ही अच्छे तरीके से प्रीवियस ईयर क्लास में बिल्कुल 100% कंप्लीट कर चुके हैं। अब आगे चलता है क्या? Cuboid. मैंने बोला था ना क्यूब को अलग पढ़ेंगे और Cuboid को अलग पढ़ेंगे इसी चैप्टर में। तो अब किसकी बात होगी? घनाभ की। तो अब आपके माइंड में ये कंफ्यूजन होगी कि क्या सर घन में हमने इतने सारे फॉर्मूले पढ़े थे और अब पढ़ रहे हैं कंसेप्ट क्या? घनाभ। हाँ तो क्या इसमें भी अलग से फार्मूले याद करने पड़ेंगे? तो ऐसा नहीं है। आप पे अगर क्यूब के फार्मूले अच्छे से याद किए हैं तो क्यूब के ही फार्मूले से हम आपको Cuboid के फार्मूले जनरेट करा देंगे। एक भी फार्मूला आपको रटना नहीं पड़ेगा। अल्टीमेट अलग अलग फार्मूले आपको इसी से कंपाइल करके आपको न्यू फार्मूले किसमें जनरेट कर देंगे? क्यूब के ही फार्मूले से Cuboid के फार्मूले आपके बन जाएंगे। समझ रहे हैं ना? Look at this board and kind your information. फिर से आपको बिल्कुल इजी वे में आपको बिल्कुल मेथड से सॉल्व कराएंगे। रटना नहीं है कोई भी चीज़, हम आपको रटने नहीं देंगे। करेक्ट? चलते हैं। अभी तक आपने क्यूब पढ़ लिया। हाँ क्यूब बहुत ही अच्छे तरीके से हम पढ़ चुके हैं। कौन सा कंसेप्ट? क्यूब का। क्यूब का कंसेप्ट बहुत ही अच्छे तरीके से हम पढ़ चुके हैं। आज पढ़ने वाले हैं Cuboid. हाँ Cuboid कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं ना। तो क्यूब आप बनाइए पहले। इसी क्यूब के फॉर्मूले से आपको जनरेट किसके फॉर्मूले करा देंगे हम? Cuboid के मेरे भाई। चलिए यहाँ पे आप बनाइए एक क्यूब।
और क्यूब घनाभ में आप जानते हैं कि उसकी डायमेंशन अब अलग अलग आपको पढ़नी पड़ेंगी, पर जो आपने क्यूब पढ़ लिया था उसमें आपकी डायमेंशन इक्वल होती थी, करेक्ट। तो हमने ये आपको एक क्यूब बना दिया, क्या? क्यूब। अच्छे से सेट करिए, इसी क्यूब के फार्मूले से आपको Cuboid के फार्मूले जनरेट करना बता रहे हैं, अलग से आपको फार्मूले नहीं याद करने देंगे हम, इतना पैनिक नहीं होने देंगे। चलो ये आपका बन गया क्यूब, जिसमें हमने आपको इसकी डायमेंशन दे दी है, इसकी डायमेंशन दे दी है हमने पंद्रह इंटू पंद्रह इंटू पंद्रह। इसको आपको कट करना है तीन तीन सेंटीमीटर के छोटे छोटे टुकड़ों में। कितने? तीन तीन सेंटीमीटर के छोटे छोटे टुकड़ों में कट करना है। तो एन की वैल्यू यहाँ से आपकी कितनी आ जाएगी? एन की वैल्यू भाई मेरे आ जाएगी, एन की वैल्यू आपकी यहाँ से आ जाएगी फाइव, करेक्ट। और ये आपका कलर्ड क्यूब है, हाँ कलर्ड क्यूब है, इसमें कलर भी करते हैं, चलो पिंक करते हैं, हाँ पिंक कलर क्यूब कर दिया। इसके बाद इसमें लगाते हैं कट। तो आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं इसमें कट लगाने के लिए आपको ज़्यादा डार्क हो गया, कोई दूसरा लेते हैं, ये लेते हैं, ये बेटर है, हाँ करेक्ट, बिंदास। ये कलर्ड Cuboid है, ये कलर क्यूब है। और अब आपको क्या करना है, इसमें कट लगाना है। एन की वैल्यू कितनी निकली है? पाँच। और पार्ट कितने करने हैं आपको इसको? पाँच। नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, हाँ कट कैसे लगाते हैं? नंबर ऑफ पार्ट से एक कम। पार्ट आपके फाइव है, फाइव पार्ट बनाने के लिए नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, फाइव पार्ट बनाने के लिए कट आपको कितने लगाने पड़ेंगे? Four, one like this, two, three और फोर। आपको पता है कट कैसे लगता है, ऐसे ना, like this, one two थ्री फोर। अभी आपने इस साइड से लगाना, लगाया ना, जो कि कितनी बिगर क्यूब की आपको लेंथ दी गई थी ना, लेंथ आपने लिखी ली है ऊपर, कितनी है? पंद्रह। इसको कट लगाना है थ्री सेंटीमीटर, तो आप जाकर आएगा फाइव, करेक्ट। ये भी आपकी पंद्रह बिगर क्यूब, स्मॉलर क्यूब लेगा आपकी फाइव थी, तो एन की वैल्यू आपकी आ गई फाइव। यहाँ भी आपकी बिगर लेंथ आपकी थी पंद्रह, स्मॉलर थ्री थ्री पार्ट में आपको उसको कट लगाना है, तो एन की वैल्यू कहाँ से कितनी निकली आपके फाइव, करेक्ट। इस साइड से कट लगा दिए, हाँ अब इस साइड से लगाते हैं कट, वन टू थ्री और ये फोर। नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, तभी तो आपके फाइव पार्ट बनेंगे। और कट लगाने कंसेप्ट बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्यूब के कंसेप्ट पे हम पढ़ ही चुके हैं ऑलरेडी। चलिए इधर से भी लगाते हैं, वन टू थ्री और ये फोर। समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। क्यूब के कंसेप्ट में आपको क्यूब के कंसेप्ट पे लेंथ ब्रेथ हाइट सभी क्या होती थी, इक्वल। हाँ लेंथ क्यूब के कंसेप्ट में लेंथ ब्रेथ और हाइट आपकी क्या होती थी, सभी इक्वल होती थी। पर Cuboid कंसेप्ट में आपकी लेंथ ब्रेथ हाइट सभी अनइक्वल हो जाएँगी भाई। हाँ क्या अनइक्वल। चलिए अब बनाते हैं एक Cuboid. हाँ Cuboid, चलिए बनाएं अपना Cuboid. बहुत जरूरी होता है Cuboid को बनाना, समझना है भाई। चलो बहुत ही बेहतरीन। चलो ये आपका बन रहा है मेरे भाई Cuboid घन आप, बहुत ही बेहतरीन। चलिए ये भी आपका, ये आपका क्या है, क्यूब था। ये आपका क्या है, कलर्ड Cuboid. कौन सा कलर करें बताइए, कमेंट बॉक्स में बता देना किस कलर से इसको पेंट किया जाए। फिलहाल मैं तो करने वाला हूं इसको थोड़ा ये, बहुत ही बेहतरीन, मस्त लग रहा है। चलिए अब इसकी डायमेंशन, क्यूब, Cuboid की डायमेंशन मैंने आपको मेजर कराई है मेरे भाई, कितनी? इस Cuboid की डायमेंशन मैंने आपको मेजर करा दी दस, आठ, दस, बारह। हाँ चलिए आठ, दस, बारह ले लीजिए, आठ इंटू दस इंटू बारह, समझ पाए ना, आठ, दस और बारह। इसके बाद कौन सी साइड आठ है, कौन सी साइड बारह है, कौन सी दस है, आप किसी को भी ले सकते हैं। चलिए तो अकॉर्डिंग टू ये मैंने मान लिया आपकी बारह, हाँ ये आपकी एट और ये आपकी टेन, करेक्ट। इसमें से आप किसी को भी लेंथ ब्रेथ हाइट कह सकते हैं। हाँ ये आपकी मान लीजिए हो जाएगी लेंथ, ये आपकी ब्रेथ और ये हाइट, किसी को भी कह सकते हैं। और आपको पता है, आपको मेरे भाई ये, ये पता है कि Cuboid कंसेप्ट में आपकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट सभी अनइक्वल होंगी। आप देख रहे हैं ना सबकी वैल्यू क्या है, अनइक्वल। अब इसको कट करना है आपको, कट करना है आपको दो दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे पार्ट में। कितने? दो दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे पार्ट में, दो दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे पार्ट में। तो देखिए यहाँ से कितनी वैल्यू आ जाएगी आपकी, यहाँ से आ जाएगी आपकी, यहाँ से आ जाएगी आपकी फोर, यहाँ से आ जाएगी आपकी फाइव और यहाँ से आ जाएगी आपकी सिक्स। कितनी? सिक्स। समझ पाए ना? बहुत ही बेहतरीन। कितनी आ गई यहाँ से आपकी? सिक्स, है ना। अब देखिए यहाँ पे इसको कट कैसे किया, कट हमने यूं किया ना सर, ऐसे दो दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे पार्ट में इसको करना है Cuboid को कट। तो यहाँ से देखिए वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी फाइव, यहाँ से वैल्यू आ जाएगी आपकी फोर, यहाँ से वैल्यू आ जाएगी आपकी सिक्स। अब लगाते हैं भाई कट, हाँ अब लगाते हैं यहाँ पे कट। देखिए तो देखिए इस वाले साइड पे जब आएंगे तो कितने कट आपको लगाने हैं, सिक्स, और नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, तो फाइव कट लगाने के, फाइव सॉरी सिक्स पार्ट बनाने के लिए कट आपको कितने लगाने पड़ेंगे, फाइव। हाँ like this one two three four five, तभी तो आपके सिक्स पार्ट हो गए, one two three four five six, वो भी दो दो सेंटीमीटर के, दो तीन चार, दो का दो, हाँ ऐसे करके चार, लाइक दिस, ऐसे कट लगाते हैं ना। चलिए लगा दिए कट। ये तो इस वाली साइड की बात होगी ना, इस वाले डायमेंशन की इस वाली साइड की बात होगी। यहाँ से हमने लगा दिया कट। इसके बाद, इसके बाद अब इस वाले साइड पे आइए तो कितने पार्ट हैं आपके, फोर, और फोर पार्ट बनाने के लिए नंबर ऑफ पार्ट से एक कम, तो कितने कट लगेंगे यहाँ पे, थ्री, वन।
टू और ये थ्री। समझ पा रहे हैं ना? बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद इस वाले साइड पे आए तो क्या कितने पार्ट बनाने हैं आपको? फाइव। और फाइव पार्ट बनाने के लिए आपको कट कितने लगाने पड़ेंगे? फोर। वन, टू, थ्री और ये फोर। तो यहाँ से भाई कंक्लूजन ये निकल के आता है कि जहाँ पे मेरे घन में, हाँ, जहाँ पे मेरे घन में हर साइड से, हाँ, कितने तीन साइड से कट लगाते थे तभी तो छोटे छोटे टुकड़े बनते थे, तो हर साइड से, हर मतलब तीनों साइड से बराबर कट लगाते थे। पर आज कंसेप्ट कौन स्टार्ट हुआ है, कौन सा? Cuboid. Cuboid में हम ये देख पा रहे हैं जहां पे आपका क्यूब में सिंगल एन होता था, जहां पे आपका क्यूब में सिंगल एन होता था, वहां पे देखिए Cuboid में आपके एन की वैल्यू अलग अलग निकल रही है, एन की वैल्यू अलग अलग निकल रही है ना, समझ पाए ना? तो यहाँ पे आपको कुछ नामाकरण करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? तो यहाँ पे हो जाएगी एन वन, एन टू और एन थ्री। जहाँ पे क्यूब की वैल्यू एक ही निकलती थी एन, पर यहाँ पे आपके नंबर ऑफ पार्ट अलग अलग फॉर्मेट में निकल रहे हैं, नंबर ऑफ पार्ट अलग अलग फॉर्मेट में आपको कट कराने पड़ रहे हैं। तो क्या हो जाएगा आपका एन वन, एन टू और ये एन थ्री। समझ पाए ना? बहुत ही बेहतरीन। जहां क्यूब में केवल सिंगल एन होता था, जहां क्यूब में केवल सिंगल एन, एन होता था, सिंगल एन, एक एन, वहीं पे Cuboid के कंसेप्ट में आपको एन की वैल्यू अलग अलग फॉर्मेट में पार्ट कट करने के निकल रही है। तो यहाँ पे क्या हो गया, एन वन, एन टू और एन थ्री। समझ पाए ना? बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब। चलिए अब बात आती है कि इसके फार्मूले कैसे बनाएं। अभी तो आपने इमेजिन किया कि क्यूब और Cuboid में डिफरेंस क्या होता है, लेंथ, ब्रेथ और हाइट का कंपेयर कराया, तो समझ गए ना। जहां आपका क्यूब था हर साइड से बराबर इक्वल था, वहीं Cuboid की बात की जाए तो Cuboid में आपका ये आपका साइज डिफरेंस होता है, हाँ, साइज में अंतर होता है, लेंथ आप ब्रेथ और हाइट आपकी अलग-अलग होती है। हालांकि आगे चल के, आगे चल के Cuboid के स्पेशल क्वेश्चन ऐसे आपको कराएंगे जिसमें आपकी लेंथ और ब्रेथ दोनों की साइड को इक्वल करके दिखाएंगे, वो आपके स्पेशल नेक्स्ट लेवल क्वेश्चन हो जाएंगे। पहले बेसिक तो समझ लेना, इतनी बात समझ में आई इस पॉइंट पर, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत ही इजीली आपको बताया मैंने। इसके बाद देखते हैं कि क्या हमने ये देखा था ना क्यूब में, क्यूब में कॉर्नर क्यूब ऐसे कितने होते थे, मैक्सिमम सरफेस कितनी पेंट हो सकती थी क्यूब में, तो आप बोलेंगे थ्री। और वो थ्री कौन से होते थे, वो कॉर्नर क्यूब होते थे भाई मेरे, हाँ वो कौन से होते थे, कॉर्नर क्यूब।
और कॉर्नर क्यूब की संख्या कितनी होती थी आपकी? एट। हाँ ये। और कुछ आपके मिडल क्यूब होते थे, उनकी सरफेस कितनी पेंटेड होती थी आपकी? टू। तो कुछ इस प्रकार के आपके मिडल क्यूब होते थे। और कुछ, हाँ, कुछ आपके क्या होते थे? सेंट्रल क्यूब। हाँ, सेंट्रल क्यूब वो कौन से हैं? ये बीच वाले। These are all central cube, these are all central cube, these are all central cube, ये वाले। समझ पे है ना? तो पहली सरफेस पे आपको मैंने विजुअलाइजेशन करा के दिखा दिया, बहुत ही इजी वे में। समझ पा रहे हैं ना मेरे भाई? चलिए, ये तो क्यूब की बात हो गई। पर देखिए Cuboid में, Cuboid में क्या देखेंगे कि यहाँ पे क्यूब, हाँ Cuboid का तो देख लिया, क्यूब में क्या एन की वैल्यू अलग अलग होती है, हमने देख लिया N one N two N three. इसके बाद और भी कंक्लूजन निकल के ये आता है कि कॉर्नर क्यूब क्या इसमें होते हैं या नहीं होते हैं, सेंट्रल क्यूब इसमें होते हैं या नहीं, इनर सेंट्रल क्यूब इसमें होते हैं या नहीं, आ मध्य घन इसमें मिडिल क्यूब होते हैं नहीं, तो भाई मेरे वो सारे इसमें होते हैं, ठीक है, एज ए सेम इसमें भी होते हैं। तो देखिए कौन कौन से होते हैं, तो देखिए इस वाली अगर साइड में है तो कॉर्नर क्यूब इसमें भी भाई एट होते हैं, हाँ कॉर्नर क्यूब भी इसमें भाई एट होते हैं। और मैक्सिमम कॉर्नर सरफेस की कितनी ज़्यादा ज़्यादा सतह रंगी हो सकती है, हाँ टू। क्यूब और Cuboid दोनों में इक्वल होता है वो। इसके बाद ये आपके वो घन है जिनकी दो सतह रंगी है, these are two surface painted. हाँ ये आपका हो जाएगा corner cube three surface painted, ये आपका थ्री सरफेस पेंटेड, ये आपका थ्री सरफेस पेंटेड, ये आपके टू सरफेस पेंटेड वाले हो जाएंगे। बस आपको एक बार विजुअलाइज करा रहे हैं, रिमाइंड करवा रहे हैं। और बीच में जो आपके बचे हैं ये, ये कौन से हो जाएंगे, these are, these are all central cube, these are all central cube. समझ पा रहे हैं ना, these are all, ये सभी आपके सेंट्रल क्यूब हो जाएंगे। तो ये बात आपके निकल के आती है कि क्यूब में कॉर्नर क्यूब होते थे, यस। Cuboid में भी अपने कॉर्नर क्यूब है, यस करेक्ट। क्यूब में अपने मिडल क्यूब होते थे, यस। Cuboid में मिडल क्यूब है, आपको दिख रहे हैं, करेक्ट। क्यूब में अपने सेंट्रल क्यूब होते थे, करेक्ट। Cuboid में भी अपने सेंट्रल क्यूब निकल रहे हैं, करेक्ट। क्यूब में कुछ ऐसे घन होते थे जो कि अंदर से निकले हुए होते थे, वॉल्यूम को रिप्रेजेंट करते थे, हाँ, रंगहीन घन, कलरलेस, करेक्ट। तो Cuboid में भी कुछ ऐसे होंगे जो कि अंदर से निकले हुए होंगे, हाँ, बिना पेंट किए हुए, कलरलेस, हाँ, तो करेक्ट। बात यहां से ये समझ में आई कि एज आ सेम जैसा जैसे आपके क्यूब में middle, corner, middle, central, inner central, हाँ, चार प्रकार के होते थे, correct. As a similarly cuboid में भी आपके चार प्रकार के होंगे, कौन कौन से, corner, middle, सेंट्रल, इनर सेंट्रल। बात समझ पाए ना? शीर्ष घन, मध्य घन, हाँ, केंद्रीय घन और अंतरा अंता केंद्रीय घन। बहुत ही इजी वे में आपको मैंने समझाया। अब चलते हैं इनके फॉर्मूलों को करते हैं कंपाइल और क्यूब के ही फॉर्मूले से जनरेट करा देंगे आपके Cuboid के फॉर्मूले। करेक्ट। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। चलिए फॉर्मूले पे बात आती है तो फॉर्मूले एक बार रिकॉल करते हैं और अपने फॉर्मूले लिखते हैं। तो देखिए भाई, अरे भाई बहुत ही प्यारे तरीके से आपको बताने जा रहे हैं। Look at this board, smart board, क्योंकि स्मार्ट तरीके से आपको बताएंगे। चलिए क्यूब, क्यूब और ये क्यूब के फॉर्मूले निकालेंगे यहाँ से, यहाँ से निकालेंगे अपने क्यूब के फॉर्मूले और इधर से मेरे भाई निकालेंगे Cuboid के फॉर्मूले। किसके? Cuboid. चलिए अब बताइए आप मुझको ये बताइए कि क्यूब में, हाँ, टोटल नंबर ऑफ क्यूब किस फॉर्मेट में होते थे? टोटल नंबर ऑफ क्यूब किस फॉर्मेट में होते थे? वो आपके क्यूबिक फॉर्म में होते थे, हाँ, यानी क्यूब के फॉर्म में। टोटल इसमें कितने होते थे? टोटल जो होते थे किस फॉर्मेट में होते थे? तो टोटल आपके एन क्यूब, क्यूबिक फॉर्म में होते थे, करेक्ट। इसके बाद सेंट कॉर्नर क्यूब, हाँ, कॉर्नर क्यूब, कॉर्नर क्यूब या कॉर्नर को आप कैसे लिख दें? थ्री सरफेस पेंटेड लिख दें, चलो इतना तो जानते ही होंगे, हम ऐसे ही लिखाएंगे। थ्री सरफेस पेंटेड की वैल्यू क्या होती थी? Is equal to eight. Three surface painted की वैल्यू क्या आती थी? Is equal to eight. These are only two surface painted की वैल्यू क्या होती थी? मध्य घन की value is equal to twelve into, हाँ, twelve into n minus two, correct. केंद्रीय घन, एक सतह रंगे हुए घनों की संख्या कितनी होती थी? ये आपको जो लिख रहे हैं सरफेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, कलर्ड क्यूब सरफेस कलरिंग की बात हो रही है। तो ये होते थे आपके six into n minus two का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर। हाँ, इसके बाद कलरलेस रंगहीन घन, हाँ, जीरो सरफेस पेंटेड, इसकी वैल्यू क्या होती थी? फॉर्मूला क्या होता था? N minus n minus two का whole cube, whole cube. As intended ये थे आपके क्यूब के बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने आपको बिल्कुल मेथड से बताया था और आपको प्रूफ भी कराया था। चलिए ये थे आपके क्यूब के मेरे भाई फॉर्मूले, किसके? क्यूब के, हाँ क्यूब के फॉर्मूले।
हाँ और क्यूब में हमने ये देखा था, क्यूब में ये देखा था कि यहाँ पे आपका केवल और केवल सिंगल एन होता था, हाँ? केवल सिंगल आपका एन होता था, एक ही एन होता था, करेक्ट। पर Cuboid के कंसेप्ट में, हाँ आपके Cuboid के कंसेप्ट में मेरे भाई आप यहाँ पे ये देखेंगे कि Cuboid के कंसेप्ट में, Cuboid के मेरे भाई कंसेप्ट में आपको ये देखने को मिलेगा, यहाँ पे एन जो होंगे आपके कितने होंगे, three, N one into N two into N three. जहां आपके क्यूब में केवल एक एन होता था, अब आज के समय में आपके Cuboid में आपका पूरे जज्बात, पूरा इरादा सब कुछ बदल जाएगा और एन की वैल्यू अलग अलग फॉर्मेट में आपको दिखेगी। इतनी बात समझ में आई? ओके, चलिए अब निकालते हैं इसके फॉर्मूले। अब निकालते हैं मेरे भाई इसके फॉर्मूले। तो देखिए यहाँ से टोटल, यहाँ पे टोटल की वैल्यू कितनी होगी, टोटल, टोटल दोनों जगह भाई आपके सेम रहेंगे। हाँ टोटल, टोटल यहाँ पे कितने थे, एन क्यूब के फॉर्म में। और आप जानते हैं ना एन क्यूब को थ्री पार्ट में जब आप डिवाइड करेंगे, थ्री पार्ट में इसको ब्रेक करेंगे तो क्या हो जाएगा, N one into N two into N three, जो कि आप जानते हैं गुणा में घातें आपकी जुड़ती हैं। ये आपका हो जाएगा आपका सिंगल एन और गुणा में घातें जुड़ती हैं आपकी एक दो तीन, हाँ एक दो तीन, आपके दोनों बैलेंस हो गए ना, N cube is equal to N cube. ये इसका फॉर्मेट आपको बता दिया कैसे होगा एज इंटेड। चलिए तो यहाँ टोटल की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, N one into N two into N three. समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन लाजवाब। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद देखते हैं कि थ्री सरफेस पेंटेड यहाँ पे कितने होंगे। थ्री सरफेस पेंटेड यहाँ पे आपके एट होंगे। थ्री सरफेस पेंटेड क्यूब और Cuboid दोनों में आपके एट ही रहेंगे, करेक्ट। कुछ अपवाद वाले क्वेश्चन करवाएंगे, हाँ जो डिफरेंट क्वेश्चन होंगे स्पेशल, वो उसकी बात अलग है। चलिए फिलहाल हालांकि दोनों में कॉर्नर क्यूब दोनों में बराबर होते हैं। चलिए इसके बाद टू सरफेस कितने होंगे, हाँ two surface painted, two surface painted. तो देखिए यहाँ पे टू सरफेस पेंटेड कितने होते हैं, twelve into N minus two. पर आप देखिए यहाँ पे केवल सिंगल एन होता था और यहाँ पे होते हैं तीन एन। तो देखिए बारह को तीन पार्ट में डिवाइड कैसे करेंगे, तो देखिए बारह को तीन पार्ट में डिवाइड करने के लिए कितना हो जाएगा आपका, हर एक पार्ट चार चार पार्ट हो जाएंगे, चार हाँ प्लस चार प्लस चार, तभी तो is equal to बारह हो जाएगा, करेक्ट। तो मतलब चार पार्ट में तीन बार डिवाइड करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा four N one minus two Four four N one minus two, correct, N one minus two plus, plus four N two minus two, correct, plus four, plus four N three minus two. As intended, बहुत ही बेहतरीन। देखिए आपकी क्यूब के फॉर्मूले से ही हम Cuboid के फॉर्मूले याद कर रहे हैं, निकाल पा रहे हैं, लर्न करने की जरूरत है? नो। चलिए इसके बाद one surface, these are only one surface painted के लिए फार्मूला क्यूब में क्या होता था? क्यूब में होता था मेरे भाई six into N minus two का होल स्क्वायर। अब आपको सिक्स, हाँ देखो अब आपको ये बता रहे हैं हम कि क्या, हम्म, कहाँ पे बताएं, कहाँ पे बताएं, हम्म, यहीं पे थोड़ा बता दे रहे हैं, ठीक है। चलो मैंने ये कहा कि अगर आप देखिए यहाँ पे बता दे रहे हैं, साइड में देख लेना और ब्रेक में करके इसको साइड में लगा देंगे वहाँ पे, ठीक है। चलो मैंने कहा कि अगर सिक्स एन स्क्वायर को थ्री पार्ट में आप डिवाइड करिए, थ्री पार्ट में इसको ब्रेक करिए, तो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे? देखो इसको ऐसे ब्रेक करते हैं मेरे भाई, ऐसे सिक्स के थ्री पार्ट करेंगे तो क्या हो जाएंगे, टू टू और टू, करेक्ट, प्लस प्लस, ये आपके सिक्स थ्री पार्ट में डिवाइड हो गए, ठीक। इसके बाद एन को कैसे थ्री पार्ट में डिवाइड करेंगे, तो उसको ऐसे करते हैं N one into N two, correct. देखो अब आपको बता दे रहे हैं two N one into N two plus two N two into N, N one into N two plus N two into N three plus two N three into N one. इतनी बात समझ में आई, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको आ जानी चाहिए। हाँ तो इतनी बात तो समझ में आ गई ना कि हम सिक्स एन स्क्वायर को किस फॉर्मेट में हम ब्रेक करेंगे, कैसे सिक्स के थ्री पार्ट ब्रेक कर, करेंगे, क्योंकि N one into N two, N two N two N three होती है, तो two N one into N two plus two N two into N three plus two N three into N one. समझ में आया, बहुत ही बेहतरीन। चलो इस ये वाला पार्ट आपका इसका है, ठीक है, तो इसको इस वाले पार्ट में करते हैं इसको सेट। चलिए हो जाना मेरे भाई छोटा, आप क्यों नाराज हो रहा है, क्योंकि ये वाला पार्ट इसमें है, हम लिखा दे रहे हैं आपको, ठीक है। हाँ चलिए करेक्ट। चलिए ये वाला पार्ट आपका इसका है, इसको मारो आप डिलीट, यहाँ से होगा, और ये वाला पार्ट आपका इसका है।
उठाइए और यहाँ पे लगाइए, सेट कीजिए। हाँ। और इसको पार्टीशन में आप बांट दीजिए ऐसे। चलो समझ में आया ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए तो इसको वन सरफेस की पेंटेड की वैल्यू कैसे आप फाइंड करेंगे, तो देखिए जैसे कि यहाँ पे क्या है, one surface, these are only one surface painted का फॉर्मूला क्या होता था, क्यूब में six into N minus two का होल स्क्वायर। पर यहाँ पे सिंगल एन था, अब आपके आज के समय में आपके तीन एन है, तो तीन एन के फॉर्मेट में इसको बांटना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, सिक्स को थ्री पार्ट में बांटने के लिए आपको टू टू तो करना पड़ेगा, two, correct, two N one, two N one minus two into N two minus two, correct, plus plus two plus two, जैसे कि N one into N two था, plus two N two plus two N two minus two into N three minus two plus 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 two N three minus two plus two N three minus two into N one minus two, ये थोड़ा लॉन्ग हो जाता है, करेक्ट, समझ में आया ना, बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब। इसके बाद कलरलेस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो कलरलेस का फॉर्मूला रंगहीन घनों की संख्या इसमें क्या हो जाएगी, तो इसमें रंगहीन घनों की संख्या मेरे भाई हो जाएगी, यहाँ पे आपका क्या था एन माइनस टू का क्यूब, तो इसको थ्री पार्ट में ब्रेक करने के लिए क्या हो जाएगा, N one minus two, N one minus two into N two minus two into N three minus two as intended. ये आपके देखिए फॉर्मूले कितने इजी वे में आपके निकल के आ गए हैं, हाँ निकल के आ गए हैं। और इसमें से ये वाला फार्मूला आपका थोड़ा सा लॉन्ग हो जाता है, जिसको मैंने रेड कलर से सेट किया है, ये वाला फार्मूला आपका थोड़ा रॉन्ग लॉन्ग हो जाता है, समझ पा रहे हैं ना बात। और इस वाले में मैंने ये वाला फार्मूला आपको बताया था कि इसको ब्रेक कैसे कहते, करते हैं, सिक्स एन स्क्वायर को ब्रेक कैसे करके इसको तीन पार्ट में कैसे ब्रेक करके तोड़ेंगे। इससे सिंपल वे में आपको कोई बता दे तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना, समझ में आया भाई। बस मैंने क्या कहा, आपको याद नहीं कराएंगे, आपको फार्मूले याद नहीं कराएंगे, क्यूब के फॉर्मूले से ही आपके Cuboid के फॉर्मूले जनरेट कराएंगे, जो कि मैंने आपको कराया, वादा मैंने पूरा किया। तो आपको भी करना है कि वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहना है, करेक्ट। चलिए फिर से आपको रिकॉल करा दें, क्यूब में जहां आपका केवल सिंगल एन होता था, Cuboid में वहां पे आपके थ्री एन होते हैं, N one N two and N three इस फॉर्मेट में। क्यूब में टोटल की वैल्यू कैसे होती थी, क्यूबिक फॉर्म में।
Cuboid में आपकी टोटल की वैल्यू क्या हो जाएगी? N one into N two into N three, क्योंकि थ्री एन है। क्यूब में आपको टोटल वैल्यू कितनी होती थी? Three surface पर, सॉरी थ्री सरफेस पेंटेड के लिए एट, तो यहाँ पे भी आपकी एट रहेगी। एट दोनों में, ये दोनों में सेम रहेगी कॉर्नर क्यूब। क्यूब में आपके टू सरफेस पेंटेड का फॉर्मूला क्या होता था? Twelve into N minus two, correct. Cuboid में आपको थ्री पार्ट में इसको ब्रेक करना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा? बारह को फोर, बारह को थ्री पार्ट में डिवाइड कर दिया, क्या? चार चार चार, correct. Four N one minus two plus four N two minus two plus four N three minus two as intended. इसके बाद क्यूब में वन सरफेस पेंटेड का फॉर्मूला क्या होता है? Six into N minus two का होल स्क्वायर। और आप जानते हैं कि सिक्स एन स्क्वायर को कैसे ब्रेक करेंगे हम? थ्री पार्ट में, two N one into N two plus two N two into N three plus two N three into N one, correct. ये बात समझ में आई, बहुत ही बेहतरीन। आज सिमिलरली हमने Cuboid में जब देखा तो वन सरफेस पेंटेड का फॉर्मूला कैसे आपका जनरेट हुआ? सिक्स को हमने थ्री पार्ट में ब्रेक कर दिया जो कि टू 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 हो गया। इसके बाद जैसे ये किया था two N one minus two into N two minus two plus two N two minus two into N three minus two plus two N three minus two into N N one minus two as intended. इसके बाद क्यूब में जीरो सरफेस पेंटेड का फॉर्मूला क्या होता था, जो कि आपका ये डायरेक्ट निकलता था कहाँ से, वॉल्यूम को रिप्रेजेंट करता था। क्या होता था? जीरो सरफेस पेंटेड के लिए फॉर्मूला एन माइनस टू का क्यूब। तो यहाँ पे आपके थ्री एन होते हैं, तो N one minus two, N two minus two, N three minus two, correct. इससे इजी आपको कहीं मिलेगा नहीं। क्यूब के फॉर्मूले से हमने क्यूब के फॉर्म, हाँ, Cuboid के फार्मूलों को रिकॉल कर लिया, घन से घनाभ के फार्मूले, करेक्ट। मैंने आपको कहीं भी ऐसा चांस नहीं छोड़ा है जो कि आपको याद करना पड़े। तो क्यूब के फार्मूले आप याद कीजिए, Cuboid के फार्मूले आपको मिल जाएंगे, करेक्ट। चलिए पाँच मिनट दो, ठीक, थोड़ा क्लास गौर कर लो। चलो तो अब इस पे करते हैं भाई, हम इस पे करते हैं हम फॉर्मूले। तो देख लिए, अब इन फॉर्मूले का यूटिलाइज करते हैं Cuboid के कंसेप्ट में। तो चलिए अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है Cuboid का, क्या है, कैसे है, बहुत ही इजी है। चलते हैं दुनिया का सबसे इजी क्वेश्चन। एक दस इंटू बारह इंटू चौदह सेंटीमीटर घनाभ को लाल रंग से रंगा गया है। इसे दो सेंटीमीटर के बराबर आकार के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, तब तब बनने वाले कुल घनों की संख्या क्या होगी? One ten into twelve into fourteen, हाँ, centimetre cuboid is painted red.
on all its surface. Now it is cut into smaller cube of 2 centimeter side. Then what is the total number of cubes made? Total की संख्या आपसे पूछी गई है। अब भाई याद रखना, Cuboid पढ़ रहे हैं, क्यूब का फॉर्मूला यहाँ पे यूज मत कर देना, देख भी तो लो, Cuboid पढ़ रहे हैं घनाभ। तो टोटल के लिए फार्मूला आपका क्या था Cuboid में? तो टोटल का फार्मूला आपका Cuboid में क्या था? टोटल का यहाँ पे था N one into N two into N three, correct, जो कि आपको क्या दिया गया है, ये आपका क्या था मेरे भाई फॉर्मूला टोटल के लिए Cuboid में। हाँ, और यहाँ पे आपको एन वन की वैल्यू कितनी दी गई है, ऐसे दस इंटू बारह इंटू चौदह सेंटीमीटर के घनाभ को दो दो सेंटीमीटर के, दो दो सेंटीमीटर के, दो दो सेंटीमीटर के स्मॉलर क्यूब में कट करना था, करेक्ट। तो यहाँ से आपकी, यहाँ से आपकी एन वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव, एन टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्स, और एन थ्री की वैल्यू आ जाएगी आपकी सेवन। ये आपका है एन वन, ये आपका है एन टू और ये आपका एन थ्री। और टोटल आपका किस फॉर्मेट में होता था, N one into N three into N one. तो टोटल की वैल्यू आपकी यहाँ से कितनी निकल आएगी, टोटल आपका निकलेगा यहाँ से, टोटल जो मेरे भाई निकलेगा इन्हीं का मल्टीप्लाई, इन्हीं का मल्टीप्लाई, समझ रहे हैं ना। तो कितना आ जाएगा आपका छः पंच तीस, हाँ, दो सौ दस डिग्री, डिग्री नहीं, हाँ दो सौ दस। चलिए डिग्री आपको पढ़ा रहे हैं उसमें, हाँ ट्रिंगल, हाँ ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा रहे हैं एडवांस में। चलिए तो आपको टोटल की वैल्यू कितनी आ जाएगी 210, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए हंड्रेड परसेंट करेक्ट है मेरे भाई। देखिए कितने इजीली आपने सॉल्व कर लिया। हाँ तो Cuboid में ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं आपको। चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया है, एक पंद्रह इंटू अठारह इंटू इक्कीस सेंटीमीटर घनाभ को लाल रंग से रंगा गया है, इसे तीन सेंटीमीटर के बराबर आकार के छोटे छोटे घनों में काटा जाता है, तब तब ऐसे कितने घन होंगे जिनकी कोई भी सतह रंगी ना हो। कोई भी सतह रंगी ना हो, मतलब किसका जिक्र किया गया मेरे भाई, जिक्र किया गया देखो one fifteen into eighteen into twenty one centimetre cuboid is painted red on all it its surface, now it is cut into smaller cubes हाँ of three centimetre side, then how many cubes are there हाँ which have no surface painted. No surface painted वो कौन से होते थे आपके, कलरलेस। कलरलेस की वैल्यू का आपका जिक्र किया गया है। तो यहाँ से देखिए पहले तो आपको दिया क्या गया है, हाँ दिया गया आपका पंद्रह सेंटीमीटर इंटू पंद्रह सेंटीमीटर इंटू अठारह सेंटीमीटर इंटू इक्कीस सेंटीमीटर। इसको आपको कट किस, कितने कितने पार्ट में करना है? आपको दिया गया है ना, थ्री सेंटीमीटर के छोटे छोटे पार्ट में इसको कट करना है। तो थ्री से हो जाएगा आपका इसमें डिवाइड, क्योंकि आपका फार्मूला होता था ना n is equal to bigger cube length upon smaller cube length, तो इसमें भी क्या हो जाएगा n is equal to bigger cuboid length upon smaller cuboid length, correct. चलिए तो यहाँ से देखिए एन वन की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, हाँ एन टू की कितनी आ जाएगी एन थ्री, एन वन की वैल्यू आ जाएगी आपकी फाइव, एन थ्री की वैल्यू आ जाएगी सिक्स और यहाँ पे आपकी सेवन, करेक्ट। तो ये हो जाएगा आपका एन वन, ये हो जाएगा आपका एन टू और ये हो जाएगा आपका एन थ्री, एज इंटेड। इसके बाद आपसे पूछा क्या गया है, रंगहीन घनों की संख्या। तो रंगहीन घनों की संख्या इस Cuboid में क्या होता था, कलरलेस की वैल्यू क्या होती थी, कलरलेस की वैल्यू मेरे भाई होती थी N one minus two, N two minus two और N three minus two. Value रखिए, आंसर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ से क्या आ जाएगा, एन वन की वैल्यू कितनी है फाइव, फाइव में से टू लेस करेंगे कितना आ जाएगा आपका थ्री इंटू एन टू की वैल्यू आपकी सिक्स, सिक्स में से टू लेस करेंगे आ जाएगा आपका फोर इंटू एन थ्री की वैल्यू है आपकी सेवन, सेवन में से टू लेस करेंगे आ जाएगा आपका फाइव। बात समझ में आई, चार पंचे बीस और ये कितना हो जाएगा आपका साठ। ऑप्शन नंबर आपका सी जो कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, कितना हो जाएगा आपका साठ। ये आपका क्लियर कट आ गया आंसर इजी वे में। भाई देख भी लिया करो, Cuboid का कंसेप्ट पढ़ रहे हैं। Cuboid में कलरलेस की वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता था, अभी निकाला ना मेरे, देखो ये क्या जीरो सरफेस पेंटेड का एन वन ये है ना, N one minus two, N two minus two और एन थ्री माइनस टू। यहाँ से आपका थ्री फोर और फाइव निकला, चार पंचे बीस और, और बीस का थ्री टाइम मल्टीप्लाई करें कितना आ जाएगा आपका सिक्सटीन। ऑप्शन नंबर सी जो कि आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, करेक्ट। इसके बाद देखो, इसके बाद आपका थ्री नंबर क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है और बहुत ही अपने आप में लाजवाब क्वेश्चन है। यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका कुछ अलग ही टाइप में कुछ होगा। चलो देखते हैं क्या क्या होगा। पहले तो इसको करते हैं भाई मेरे सॉल्व। हाँ तो देखिए यहाँ से one eight into ten into twelve centimetre coloured cube is cut into smaller cubes of two centimetre. हाँ देन आंसर द फॉलोइंग, कुछ आपकी स्टेटमेंट इक्वेशन दी गई है, नेक्स्ट पेज में है आपकी ये। हाँ ये चलिए।
एक आठ इंटू दस इंटू बारह सेंटीमीटर के रंगे हुए घनाभ को दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे घनों में काटा गया है या काटा जाता है, या आपका मानो तो आप काट लेना, हाँ एक्सपेरिमेंट। तब निम्नलिखित प्रश्नों में से उत्तर दीजिए, वो आपके नेक्स्ट स्लाइड में है। पहले तो इस यहाँ से आपकी N one N two N two N two N three की वैल्यू निकालिए। चलिए, तो क्या है आपका eight into ten into twelve centimetre के, हाँ बड़े घनाभ को, हाँ बड़े घनाभ को दो दो सेंटीमीटर के, दो दो सेंटीमीटर के, दो दो सेंटीमीटर के छोटे छोटे पार्ट में किया गया है मेरे भाई कट। तो एन वन की वैल्यू यहाँ से कितनी निकलेगी आपकी फोर, हाँ एन टू की वैल्यू निकलेगी यहाँ से फाइव और एन थ्री की वैल्यू निकलेगी यहाँ से आपकी सिक्स। ये आपकी एन वन है, ये आपका एन टू है, ये आपका एन थ्री है, करेक्ट। चलिए अब आपने जब एन की वैल्यू फाइंड कर ही ली है तो इसके बाद में आप कुछ भी पूछ ले Cuboid में, आप बता सकते हैं, बहुत ईजी। चलते हैं कंडीशन देखते हैं क्या है। तो पहले N one N two and N three की वैल्यू लिख लीजिए आप यहाँ से। एन वन की वैल्यू आपकी फोर फाइव थ्री है। चलिए हम्म, यहाँ पे N one into N two into N three कितनी है आपकी, ये फोर है, ये फाइव है और ये सिक्स है, करेक्ट। ये आपकी वैल्यू है, ये पीछे निकालिए ना मेरे भाई, ये value five four four five six, हाँ एन वन की वैल्यू फोर, एन टू की वैल्यू फाइव, एन एन थ्री की वैल्यू सिक्स। इसके बाद आपको देखिए इस बेस में आपको आंसर देना है। चलिए बैकग्राउंड वाइट, चलिए करते हैं इसको सॉल्व। पहले क्या पूछा गया, what is the number of total cubes made, हाँ बनने, हाँ बनने वाले कुल घनों की संख्या बताइए। और पढ़ क्या रहे हैं Cuboid, हाँ तो चलिए छोटे छोटे आपके जो घन बनेंगे Cuboid से वो कितने होंगे। तो इसमें एक टोटल का फार्मूला क्या होता था आपका, हाँ N one into N two into N three, हाँ N one N two N two N three, हाँ ये आपके तीन एन होते थे Cuboid में। तो यहाँ से फार्मूला क्या बनेगा भाई ये बताइए मुझे। यहाँ से आपका बनने वाले कुल घनों की संख्या टोटल, और टोटल को आप जानते ही कैसे था, टोटल जो आपका था Cuboid में वो क्या था, एन वन हाँ into N two into N three, तो इन्हीं का मल्टीपल हो जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ से आपका आंसर क्या हो जाएगा, देखो एन वन की वैल्यू आपकी फोर, एन टू की वैल्यू आपकी फाइव और एन थ्री की वैल्यू है आपकी सिक्स। कितनी सिक्स, छः पंचे तीस, चार तिया बारह, एक सौ बीस, हाँ एक सौ बीस।
करेक्ट, ये हो जाएगा आपका पहले का आंसर, आंसर नंबर ए, जो कि आपका हंड्रेड परसेंट मेरे भाई करेक्ट है। चलिए सेकंड देखिए, how many cubes have three surface painted, तीन सतह रंगे हुए घनों की संख्या क्या होगी। तो भाई क्यूब और Cuboid में these are only three surface painted के लिए कौन सा फार्मूला होता था? फार्मूला नहीं, वो तो डायरेक्ट होता था ना, कॉर्नर क्यूब जो कि आपके एट होते हैं, तो यहाँ भी ये भी आपके एट होंगे, ऑप्शन नंबर सी। थर्ड में चलते हैं, थर्ड क्या है, how many cubes have two surface painted, दो सतह रंगे घनों की संख्या क्या होगी। तो इसको करते हैं सॉल्व। तो दो सतह रंगे हुए घनों की संख्या का फॉर्मूला क्या होता था, इसको करते हैं यहाँ से सॉल्व। क्या होता था, टू सरफेस पेंटेड का फॉर्मूला क्या होता था आपका, Cuboid में, Cuboid कंसेप्ट में होता था मेरे भाई, हाँ, four, four into N one minus two plus four into N two minus two plus four into N three minus two, correct. यहाँ से आप बहुत ही इजीली वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए फोर, एन वन की वैल्यू कितनी है, फोर, फोर में से टू गया तो आपका कितना हो जाएगा, टू प्लस फोर आपका एज it is. इसके बाद एन टू की वैल्यू कितनी है, फाइव, फाइव में से टू को आप लेस करेंगे हो जाएगा आपका थ्री प्लस फोर आपका as it is into N three की वैल्यू आपकी सिक्स, सिक्स में से आपका टू जाएगा आ जाएगा आपका फोर is equal to ये कितना हो जाएगा आपका एट प्लस ये कितना हो जाएगा आपका बारह प्लस ये कितना हो जाएगा आपका सोलह। जब आप इस सभी को ऐड करेंगे तो भाई कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा बताइए। चलो होमवर्क में आपको देते हैं। <laughs> चलो बताना, चलो हाँ, और देखो इसको आपको बताना है कितना होगा, तो मेरे हिसाब से शायद छत्तीस निकलेगा, देख लेना। चलो ऑप्शन नंबर बी जो कि आपका करेक्ट। देखो भाई ऐड करना है, कुछ नहीं करना है। आठ आठ सोलह के छः और ये हो जाएगा वन वन टू और एक ये थ्री, हाँ छत्तीस आ जाएगा आपका आंसर, बहुत ही क्लियर कट आंसर। चलिए इसको करिए आप छोटा सा, आ, इसको यहाँ पे आइए, इसको करना है छोटा सा, क्योंकि आपका अब निकालना है वन सरफेस पेंटेड का, और इसका फार्मूला आपका जानते ही आप, थोड़ा सा लेंदी होता है, हाँ उसके लिए थोड़ी एरिया ज़्यादा चाहिए आपको। अरे आप कहाँ भग रहे हो भाई साहब, चलो पूरा ही छोटा हो रहा तो होने दो, इतने में हो जाएगा अपना। चलो।
हाँ तो इसकी थर्ड वाले का ऑप्शन क्या आ गया? ऑप्शन नंबर इसमें आता है 120, इसमें आता है 8, इसमें आया आपको 36 और इस वाले का आंसर क्या है? How many cubes है वन सरफेस पेंटेड, एक सतह रंगे घनों की संख्या क्या होगी बताइए। तो फार्मूला क्या था इसमें? इसमें आपको थोड़ा लॉन्ग फार्मूला था, क्या था? वन सरफेस पेंटेड के लिए फार्मूला आपका इसमें होता था क्या, लिख दें, चलिए रिवाइज भी हो जाएगा। Two N one minus two N two minus two, correct, plus two N two minus two into N three minus two plus two plus two N three minus two into N one minus two, correct. ये थोड़ा लॉन्ग फार्मूला हो जाता था, क्या लॉन्ग हो क्या हो, आपको एन की वैल्यू फाइंड है तो आप किसी का भी वैल्यू निकाल सकते हैं। चलिए हाँ, तो देखिए ये आपका टू एज इट इज हो जाएगा। इसके बाद एन वन की वैल्यू क्या है? एन वन की वैल्यू आपकी फोर है, फोर में से टू लेस करेंगे आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका टू। चलो स्टेप एक लिख देते हैं, स्किप नहीं करेंगे। एन टू की वैल्यू है आपकी फाइव, फाइव पे टू से लेस करेंगे कितना हो जाएगा आपका three plus two. N two की वैल्यू है आपकी, एन टू की वैल्यू आपकी फाइव, फाइव में से टू लेस करेंगे आपका आ जाएगा थ्री इंटू एन थ्री की वैल्यू है आपकी सिक्स, सिक्स में से टू लेस करेंगे आ जाएगा आपका four plus two plus two. N three की वैल्यू है आपकी सिक्स, सिक्स में से टू लेस करेंगे आ जाएगा आपको फोर इंटू एन वन की वैल्यू है आपकी फोर, फोर में से टू लेस करेंगे आपका आ जाएगा टू, करेक्ट। चलिए एक बार इसको और सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा आपका तीन दूनी छः दूनी बारह, करेक्ट, प्लस कितना बारह, प्लस ये कितना हो जाएगा चार तीन बारह दूनी चौबीस, प्लस प्लस आपका ये करें चार दूनी आठ दूनी सोलह, हाँ सोलह। जब आप इसको फाइनल ऐड करेंगे भाई मेरे, जब आप फाइनल ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, ये भी होमवर्क में देना पड़ेगा नहीं, हाँ देखो छः चार दस दो बारह के दो हासिल लगा एक दो दो चार एक पाँच, कितना आ गया आपका बावन। ऑप्शन नंबर डी जो कि आपका इसमें करेक्ट है, फोर्थ वाले का ऑप्शन नंबर डी है करेक्ट, इसका आ गया आपका बावन। हाँ लास्ट और बचा आपका six five number, what is the number of colourless cube. Colourless cube की बात की गई यहाँ पे, रंगहीन घनों की संख्या क्या होगी, तो इसका फार्मूला क्या हो जाएगा रंगहीन घनों की संख्या का, ये यहाँ पे सॉल्व कर देना इसको। चलो रंगहीन घनों की संख्या का तो फार्मूला आपका क्या होता था, आ, इसको हम नेक्स्ट पेज में कर रहे हैं, यहाँ पे आ नहीं पा रहा भाई मेरे, चलिए कोई। रंगीन घनों की संख्या क्या हो, फार्मूला क्या होता था, कलरलेस की बात की जा रही है, हाँ कलरलेस की बात की जा रही, तो फार्मूला क्या होता था एन वन माइनस टू, हाँ N two minus two और N three minus two, correct. N one की वैल्यू है आपकी फोर, एन टू की फाइव, एन एन थ्री की सिक्स। चलो फोर में से टू लेस करेंगे कितना आ जाएगा टू इंटू फाइव में से टू लेस करेंगे आपको आ जाएगा थ्री इंटू थ्री, सिक्स में से टू लेस करेंगे आपको आ जाएगा फोर, चार तिया बारह दूनी चौबीस, हाँ चार तिया बारह दूनी चौबीस, ये आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर कलर कलरलेस का कितना चौबीस। आंसर नंबर ए जो कि आपका करेक्ट है। अल्टीमेट आपने सबकी वैल्यू अलग अलग फाइंड कर ली, बहुत ही बेहतरीन लाजवाब तरीके से, कहीं पे भी किसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और आप आप देखिए टोटल की वैल्यू कितनी निकली थी आपकी बीस, हाँ एक सौ बीस, बीस नहीं एक सौ बीस, टोटल की वैल्यू आपकी निकली थी एक सौ बीस, एक सौ बीस। और आप देखो कॉर्नर, मिडल, हाँ और सेंट्रल क्यूब को जब आप ऐड करेंगे इनर सेंट्रल क्यूब सबको, तब आपकी वैल्यू निकलेगी 120। मतलब देखो छत्तीस बावन, छत्तीस बावन, चलो ऐड करते हैं, छत्तीस बावन, छत्तीस बावन और चौबीस, इसको आप ऐड करिए कितना आ जाएगा, छः चार दस दो बारह के दो, करेक्ट। और एक तो ऐड करना है, वो भी आपकी कॉर्नर क्यूब भी तो आपको ऐड करना है, हाँ कॉर्नर क्यूब तो भूल ही गए, एट, उसको भी ऐड करो। जब सभी की वैल्यू ऐड करोगे तभी तो टोटल की वैल्यू फाइंड कर पाएंगे। देखो ये क्या हो जाएगा आपका दस, ठीक अठारह, और ये बीस के जीरो, और कैरी आपका हो गया मेरे भाई टू। अब इसको आपके ये हो जाएगा आपका एट, ये दस दो बारह आ गया ना। टोटल आपके कितने थे एक सौ बीस। जब आपने, हाँ जब आपने देखो यहाँ से, जब आपने यहाँ से कॉर्नर, हाँ और ये क्या है छत्तीस आपके कौन से घन है, छत्तीस जो आपके टू सरफेस पेंट है मतलब मिडल, और ये बावन कौन से हैं आपके क्यूब, बावन जो है मेरे भाई वन सरफेस पेंटेड मतलब क्या सेंट्रल। और ये चौबीस कौन से हैं आपके, चौबीस मेरे भाई, चौबीस जो है आपके क्या है रंगहीन घन, हाँ इनर सेंट्रल, हम्म इनर, ठीक है। अब जब इन चारों की वैल्यू को आपने ऐड किया तो टोटल आपके कितने हो गए, टोटल आपके, टोटल आपके निकले कितने 120, जो कि करेक्ट है 120। टोटल आपने पहले निकाले थे 120, मतलब राइट है सभी की। अब आपके सामने बड़ा सा Cuboid है, आपने इसको कलर किया और आप जब आपने कट किया तब आपने आपके सामने बिखरे हुए पड़े हैं, तो आप गिन सकते हैं कि हाँ टू सरफेस पेंटेड वाले कितने हैं 36, हाँ ऐसे वन सरफेस पेंटेड वाले कितने हैं बावन, कॉर्नर क्यूब कितने हैं आपके एट, और रंगीन घर कितने हैं आपके चौबीस। अल्टीमेट सभी की वैल्यू आप बता पा रहे हैं बहुत ही बिंदास तरीके से। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, इसको करते हैं यहाँ पे विराम।
है ना। चलिए, तो आज आपने बहुत ही अच्छे लेवल में पढ़ा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ अलग सा इंटरेस्टेड और, और बहुत ही स्पेशल क्वेश्चन अब आपके कराएंगे इसमें। बैकअप प्रैक्टिस रिवीजन करते रहिएगा, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा, और टेलीग्राम का लिंक आपको अपने इस चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो आपको हाँ ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो आपका ये क्लासरूम पीडीएफ फॉर्म में आपको प्रोवाइड वहाँ पे बिल्कुल फ्री करा दी जाएगी। टू द पॉइंट आपको वहाँ से नोट्स बनाने, शॉर्ट नोट्स, ये जितना भी आपको कुछ करा रहे हैं सारा कुछ पीएनजी फॉर्म में, उसमें क्लासरूम के हाँ, सीट आपको वहाँ पे टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा जाएगी बिल्कुल फ्री में। और भी कई आपके बेनिफिट हो जाएंगे टेलीग्राम को यूज़ करने से। प्रीवियस आए हुए रिपीटेड क्वेश्चन आपको बिल्कुल फ्री में पीडीएफ फॉर्म में प्रोवाइड किए जाएंगे, और भी कई ऐड चीज़ें उसमें ऐड करनी जा रही हैं। समय रहते आपको ये चीज़ें बता देते हैं, आपका ही फ़ायदा है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, वीडियो को शेयर जरूर करते रहिएगा, सीक्वेंस सभी क्लासेस को आपको देखना है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Love you all, take care, bye bye, जय हिंद।